आज हम पढ़ेंगे द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम, law of mass action. यानी द्रव्य अनु द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम क्या है, law of mass action क्या है, इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। विलहेल्मी एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने 1850 में ये पाया कि जब शर्करा का अम्लीय जल अपघटन कराया जाता है तो जैसे जैसे शर्करा की सांद्रता बढ़ाई जाती है जल अपघटन अभिक्रिया का वेग भी बढ़ता है। और इसका विपरीत भी पाया कि शर्करा की सांद्रता घटाने पर अभिक्रिया वेग घटता भी है। इसको हम इस रासायनिक समीकरण से दर्शा सकते हैं। C twelve H twenty two O eleven, C बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ये शर्करा का सुक्रोज का अणुसूत्र है और इसका जल अपघटन कराया जाता है C twelve H twelve H twenty two O ग्यारह प्लस एच टू ओ। अम्लीय माध्यम में जल अपघटन कराते हैं तो जल अपघटन से हमें ग्लूकोज और फ्रक्टोज ये प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार बर्थलोट और सेंट गिल्स ये वैज्ञानिक थे, इन्होंने एसिटिक अम्ल का एस्ट्रीकरण कराया। एसिटिक अम्ल की अभिक्रिया जब एथिल अल्कोहल से कराई जाती है तो एथिल एस्टेट यानी एक एस्टर बनता है और इसका अध्ययन करके पता लगाया कि अभिकारकों की सांद्रता का प्रभाव <clears throat> बने हुए एस्टर की मात्रा पर पड़ता है। यानी एसिटिक एसिड जो कि लिक्विड होता है, एथिल अल्कोहल लिक्विड है, इन दोनों की अभिक्रिया कराई जाती है तो हमें एथिल एस्टेट लिक्विड और एच टू लिक्विड ये प्राप्त होते हैं। गुल्डबर्ग और वागे ने इसी प्रकार के अनेक प्रयोग किए और प्रयोगों के निष्कर्ष के आधार पर उन्होंने द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम, law of mass action दिया, जो कि रसायन विज्ञान का एक महत्वपूर्ण नियम है। और इसको इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं कि एक निश्चित ताप पर किसी पदार्थ के क्रिया करने का वेग उसके सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती है तथा एक समांगी अभिक्रिया का वेग उसमें भाग लेने वाले क्रियाकारकों के सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है। यानी किसी समांगी अभिक्रिया का जो वेग होता है वो उसमें भाग लेने वाले अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है। और एक निश्चित ताप पर किसी भी पदार्थ के क्रिया करने का वेग उसके सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती है, यानी वो उसके सक्रिय द्रव्यमान पर निर्भर करता है। माना कि एक रासायनिक अभिक्रिया ए और बी दो अभिकारक उन्होंने इस प्रकार होती है कि ए और बी अभिक्रिया करके उत्पाद देते हैं। तो इस नियम के अनुसार यदि आर अभिक्रिया का वेग हो तो हम लिख सकते हैं कि R is directly proportional to active mass of A dot active mass of B. ये अपन लिख सकते हैं कि आर बराबर K active mass of A dot active mass of B. यहाँ जो के हमने लगाया है, ये एक के जो हमने लिखा है ये एक स्थिरांक है जिसको अभिक्रिया का वेग स्थिरांक कहा जाता है। हम्म, और ये सक्रिय द्रव्यमान क्या है, तो हमने जैसे बोला था कि R is directly proportional to active mass of A multiplied by active mass of B. तो ये एक्टिव मास यानी सक्रिय द्रव्यमान क्या है, तो यहाँ हम ये समझें कि यहाँ सक्रिय द्रव्यमान का अर्थ मोलर सांद्रता अथवा सांद्रता मोल प्रति लीटर से है, और इसको स्क्वायर ब्रैकेट में यानी जो वर्गाकार कोष्टक होता है <clears throat> बड़ा कोष्टक, उसमें लिख करके व्यक्त करते हैं। यानी हम यदि डिनोट करें कि स्क्वायर ब्रैकेट ऑफ ए, तो इसका अर्थ होगा कि ए का सक्रिय द्रव्यमान अथवा ए की मोलर सांद्रता, और इसी प्रकार बी स्क्वायर ब्रैकेट लिखें तो इसका आशय होगा बी का सक्रिय द्रव्यमान या बी की मोलर सांद्रता। वास्तव में सक्रिय द्रव्यमान का अर्थ प्रभावी सांद्रता इफेक्टिव कंसंट्रेशन से है, या हम कह सकते हैं कि ये उसकी सक्रियता को दर्शाता है। यदि सांद्रता को सी तथा प्रभावी सांद्रता को यानी जो सक्रियता है उसको एक्टिविटी को स्मॉल ए से प्रदर्शित करें तो दोनों में जो संबंध होता है वो ये होता है ए बराबर F into C. Small A जो हमने लिखा है ये सक्रियता है यानी एक्टिविटी है, प्रभावी सांद्रता है। एफ एक इस तरह के जिसको एक्टिविटी कोफिशिएंट सक्रियता गुणांक कहते हैं, और सी जो है वो सांद्रता है, यानी सक्रिय गुणांक को सांद्रता से गुणा करने पर हमें प्रभावी सांद्रता या सक्रियता प्राप्त होती है। और आदर्श परिस्थितियों में एफ का मान इकाई होता है, अर्थात और आदर्श परिस्थितियों में एफ का मान इकाई है यानी एफ बराबर एक रखें तो ए बराबर सी है, अर्थात सक्रिय द्रव्यमान बराबर मोलर सांद्रता। यदि किसी अभिक्रिया के समीकरण में पदार्थों के साथ गुणांक हो तो वह सांद्रता पदों की घात बन जाते हैं। यानी कोई अभिक्रिया है जैसे अभिकारक ए के एन वन अणु और अभिकारक बी के एन टू अणु अभिक्रिया करके उत्पाद देते हैं, तो उस अभिक्रिया के लिए अभिक्रिया वेग हम लिख पाएंगे आर बराबर के, ये स्मॉल के है जो कि वेग स्थिरांक है, और एक्टिव मास ऑफ ए एक की एक का सक्रिय द्रव्यमान या ए की प्रभावी सांद्रता raise to the power N one यानी ए की घात N one and active mass of B raise to the power N two, यानी अभिक्रिया में जितने अभिकारक अणु भाग लेते हैं उसकी संख्या को संबंधित अभिकारक की सांद्रता के ऊपर घातांक के रूप में लगा दिया जाता है। ये हमने पढ़ा कि एक्टिव मास क्या होता है।